Kherson में रूसी सेना के बड़े हमले को लेकर खबर सामने आ रही है। ग्रैड रॉकेट लॉन्चर से विध्वंसक प्रहार किया गया। इस रूसी हमले में यूक्रेन के 3 ठिकाने ध्वस्त हो गए। जानकारी के मुताबिक इस हमले में यूक्रेन के 17 सैनिक मारे गए। गाजा में अब जो जंग शुरू हुई है वो अब तक की सबसे बड़ी और असली जंग कही जा रही है। इस वक्त Israel और हमास के बीच फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर कब्जे को लेकर जंग चल रही है। Israel हमास को पूरी तरह से खत्म करना चाहता है। ये तभी संभव है जब 14 किलोमीटर के फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर आईडीएफ का पूरी तरह से कब्जा हो पाए। तो सवाल यही है कि आखिर हमास के अंत के लिए फिलाडेल्फिया पर कब्जा करना क्यों जरूरी है? इस सवाल का जवाब हमारी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में।
गाजा में अब तक जो विनाश हुआ, अब तक जो नरसंहार हुआ, वो कुछ भी नहीं है। गाजा का असली सर्वनाश तो अब शुरू हुआ है। गाजा में असली जंग तो अब शुरू हुई है। वो जंग जो न सिर्फ हमास का अस्तित्व मिटा देगी बल्कि गाजा को पूरी तरह से शमशान बना देगी। नेतन्याहू और उनकी सेना ने गाजा से हमास के अंत का नया लक्ष्य तय कर लिया है। लेकिन हमास का अंत तब तक नहीं हो सकता जब तक कि फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर आईडीएफ का पूरी तरह से कब्जा नहीं हो जाता। इजरायली सेना ने अब फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर कब्जे के लिए भीषण जंग शुरू कर दी है।
ये वही फिलाडेल्फिया कॉरिडोर है जिसकी वजह से अब तक हमास खत्म नहीं हो पाया है।
गाजा जंग शुरू हुए 9 महीने का वक्त हो चुका है, लेकिन अब भी हमास पूरी ताकत के साथ Israel के खिलाफ जंग लड़ रहा है।
सवाल यही है कि आखिर फिलाडेल्फिया कॉरिडोर है क्या? हमास को मिटाने के लिए फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर Israel का पूरी तरह से कब्जा क्यों जरूरी है? अगर 9 महीने की जंग के बाद भी हमास का वजूद नहीं मिटा तो इसके पीछे फिलाडेल्फिया कॉरिडोर की क्या भूमिका रही? इन सवालों के उत्तर जानना जरूरी है। गाजा और मिस्र की सीमा पर मौजूद है 14 किलोमीटर लंबा बफर जोन। इसी बफर जोन को फिलाडेल्फिया कॉरिडोर या फिलाडेल्फिया रूट कहा जाता है। फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के नीचे हमास की 100 से ज्यादा सुरंगें हैं। इनमें से ज्यादातर सुरंगों का एक छोर गाजा तो दूसरा छोर मिस्र में खुलता है। कॉरिडोर के नीचे मौजूद यही सुरंगें हमास के लिए अभेद्य कवच का काम करती आ रही हैं।
14 किलोमीटर लंबा फिलाडेल्फिया कॉरिडोर हमास के लिए कितना जरूरी है, अब इसे भी समझिए। जमीन के ऊपर फिलाडेल्फिया कॉरिडोर है और जमीन के नीचे हमास की सुरंगों का जाल है। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के नीचे हमास की 100 से ज्यादा सुरंगें हैं। 50 से ज्यादा सुरंगें मिस्र और राफा से जुड़ी हुई हैं, यानी सुरंगों का एक सिरा राफा में खुलता है और दूसरा छोर मिस्र में। इन सुरंगों को हमास की लाइफलाइन कहा जाता है। ये हमास का सबसे बड़ा हथियार सप्लाई का रूट है। दूसरे संगठनों के लड़ाके इसी रूट से गाजा पहुंचकर जंग लड़ते हैं। खतरा बढ़ने पर हमास के सभी बड़े लीडर्स और कमांडर्स इन्हीं सुरंगों से होकर मिस्र पहुंचते हैं और इस तरह से वो Israel के हमले से बच जाते हैं।
फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के नीचे मौजूद 100 से ज्यादा सुरंगें हमास की लाइफलाइन है। यही वजह है कि अब इजरायली सेना इन सुरंगों को खत्म करने के लिए अभियान चला रही है। फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के आसपास राफा में आईडीएफ की बमबारी तेज हो गई है। राफा में आईडीएफ की नई बमबारी में कम से कम 25 लोग मारे गए, 50 से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं।
IDF की बमबारी से राफा किस तरह शमशान बनता जा रहा है, उसकी गवाही ये सैटेलाइट तस्वीरें दे रही हैं। इजरायली सेना के ऑपरेशन से पहले राफा ऐसा दिख रहा था। आसमान से इमारतों का जाल और घनी आबादी नजर आ रही थी, लेकिन अब Israel के हमले के बाद राफा खंडहर बनता जा रहा है। ज्यादातर इमारतें तहस नहस हो चुकी हैं। राफा में महाविनाश इसलिए हो रहा है क्योंकि इजरायली सेना 14 किलोमीटर के बफर जोन यानी फिलाडेल्फिया कॉरिडोर पर पूरी तरह से कब्जा करना चाहती है। फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के नीचे मौजूद हमास की कुछ सुरंगों तक आईडीएफ पहुंच चुकी है। आईडीएफ के प्रवक्ता डैनियल हैगरी ने कहा है कि Israel ने फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के कुछ हिस्सों पर अपना कंट्रोल कर लिया है। हमास को समाप्त करने के लिए इस कॉरिडोर पर पूरी तरह से कब्जा करना जरूरी है। अब Israel ने मिस्र की सीमा में पड़ने वाली सुरंगों की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अमेरिका से मदद मांगी है। फिलाडेल्फिया कॉरिडोर को पूरी तरह से सीज करने के बाद हानिया, सिनवार और मोहम्मद दाइफ जैसे हमास के बड़े नेताओं को खत्म करने का प्लान है। हमास फिलाडेल्फिया कॉरिडोर और उसके नीचे मौजूद सुरंगों को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा रहा है। दोनों तरफ से भीषण वार पलटवार हो रहा है, जिसमें बेकसूर नागरिक मारे जा रहे हैं। जाहिर है 14 किलोमीटर के बफर जोन पर कब्जा करने के लिए रक्तपात और ज्यादा होने जा रहा है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि गाजा में असली जंग तो अब शुरू हुई है। Bureau report, TV9 Bharatvarsh.